Hello everyone, my name is Kishan Rabdi here. You are watching Inside India Politics Channel. Intro Namaste और स्वागत है आपका हमारे वीडियो में, जिसमें हम आपको इंडिया के पोलिटिकल पार्टीज के बेर में कुछ अच्छे और कुछ खराब बाते बताने वाले हैं. Overview of Political Parties in India इंडिया में बहुत से पोलिटिकल पार्टीज हैं, जो अपने वोटर्स के लिए कम करते हैं और उनके लिए वोट मांगते हैं. कुछ पार्टीज अपने वोटर्स के लिए डिवलप्मेंट और प्रोग्रेस के लिए काम करते हैं, तो कुछ पार्टीज अपने वोटर्स के लिए सोशल जस्टिस और एक्वालिटी के लिए काम करते हैं Most Recognized Political Parties in India इंडिया के Political Parties में कुछ ऐसे Parties हैं जो बहुत Recognized हैं और बहुत सारे वोटर्स उनके साथ जूड ये हैं इनमी से कुछ पार्टीज हैं, BJP, Congress, AAP, TMC, BSP, ETC, BJP and Congress, A Comparison BJP और Congress दोनों है बहुत बड़ी और Recognized Parties हैं लेकिन दोनों में कुछ डिफरेंस हैं BJP का Focus Development और Progress पार है, जबकि Congress का Focus Social Justice और Equality पार है दोनों के अलावा, इनके Policies और Manifesto भी अलग-अलग हैं आप, A Newcomer in Indian Politics आप एक नया पार्टी है Indian Politics में, जो के Delhi के Chief Minister Arvind Kejriwal के Leadership में है आपके Focus Corruption-Free Governance और Education पार है आपके Policies और Manifesto भी बहुत Innovative और Pro-Public हैं Regional Political Parties and Their Impact India में कई Regional Parties भी हैं, जो के अलग-अलग States में Active हैं और उनके Voters के लिए काम करते हैं इनमी से कुछ पार्टी हैं TMC, BSP, DMK, ETC इनके Impact भी बहुत ज्यादा है उनके Respective States में और इनके Policies और Manifesto भी अलग-अलग हैं Importance of Recognition to Political Parties Political Parties के Recognition का Importance बहुत ज्यादा है, क्योंकि यह Decide कार्टी हैं की पार्टी कितने Voters के साथ जूड हुए हैं और कितने लोग-अस पार्टी के Policies और Manifesto के साथ अग्री हैं Yeah, we Decide कार्टी हैं की पार्टी को कितने Voters मलज और उसके बाद अस पार्टी को कितने Seats मिलेंगी Conclusion To Dawson, यह थी हमारी वीडियो इंडिया के Political Parties के पेर में इस वीडियो को शेर करे और Dawson से भी ये Message पाचाए की हम Corruption के Against खड़े हैं और इंडिया को एक Corruption-Free देश बनाने के लिए जिमेदार है We Hope You Found This Video Informative Don't Forget To Share Your Thoughts In The Comments Below And As Always, Don't Forget To Hit The Like Button And Subscribe To Our Channel For More Informative Content हमें उमीद है कि आपको यह वीडियो पासांट आया होगा अगर आपके पास कोई सवाल या फीडबाक है तो प्लीज कॉमेंट बॉक्स में लिखिये